हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल GYAN GANGA HINDI में। और आज हम लोग देखेंगे SakshamtaPariksha2024 विज्ञान से संबंधित एससीईआरटी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। तो आइए बिना देर किए जो है हम इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं पहला प्रश्न क्या होने वाला है। पहला प्रश्न है कि कुतरने में सहायता करने वाले दांत क्या कहलाते हैं? क्या वो कृंतक होते हैं, रदनक होते हैं, अग्रचर्वक होते हैं या चर्वक होते हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा कृंतक। जो दांत कुतरते हैं उनको क्या बोला जाता है? कृंतक बोला जाता है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं क्या होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, लार मंड यानी स्टार्च को किसमें बदल देता है? क्या माल्टोज में, ग्लूकोज में, सेलुलोज में या लैक्टोज में? तो लार जो है वो मंड को जो है ग्लूकोज में बदल देता है। सही जवाब क्या होगा? ग्लूकोज। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं क्या होने वाला है। नेक्स्ट प्रश्न है कि पित्त रस का स्राव होता है यकृत से, अग्नाशय से, आमाशय से या फेफड़ा से? तो इसका सही जवाब हो जाएगा यकृत। पित्त रस का स्राव जो है यकृत से होता है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न होने वाला है कि वसा का पूर्ण रूपेण पाचन होता है आमाशय में, अग्नाशय में, बड़ी आंत में या छोटी आंत में? तो इसका सही जवाब हो जाएगा छोटी आंत। नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि जल का अवशोषण मुख्यतः होता है ग्रासिका में, बड़ी आंत में, छोटी आंत में या आमाशय में? तो इसका सही जवाब हो जाएगा बड़ी आंत। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि एक लीटर जल जिसका तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस हो तथा एक लीटर जल जिसका तापमान 40 डिग्री सेल्सियस हो, दोनों को आपस में मिला दें तो पूरे जल का तापमान क्या होगा? 10 डिग्री सेल्सियस से कम होगा, 40 डिग्री सेल्सियस से अधिक होगा, 10 डिग्री और 40 डिग्री सेल्सियस के बीच रहेगा या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा 10 डिग्री सेल्सियस से 40 डिग्री सेल्सियस के बीच होगा। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि बर्फ में लकड़ी का चम्मच डाला जाए तो पहला है कि चालन के कारण दूसरा सिरा ठंडा हो जाएगा, चालन के कारण गर्म, गर्म हो जाएगा, कुचालक होने के कारण कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा और सुचालक होने के कारण ठंडा हो जाएगा। तो इसका सही जवाब जो होगा हमारा तीन हो जाएगा, क्योंकि कुचालक होने के कारण इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि 20 डिग्री ताप पर गर्म जल में 20 डिग्री ताप पर गर्म लोहे की छड़ को डालने पर क्या होगा? छड़ का तापमान बढ़ जाएगा, पानी का तापमान बढ़ जाएगा, दोनों का तापमान बढ़ जाएगा या कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा।
तो यहाँ कह रहा है कि 20 डिग्री सेल्सियस ताप पर गर्म जल में 20 डिग्री सेल्सियस ताप पर गर्म लोहे की छड़, यानी गर्म जल है और गर्म लोहा भी है, दोनों को डाला जाएगा तो क्या होगा? तो इन पर जो है कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि इनमें से कौन मौसम के घटक नहीं है? पवन, तापमान, आर्द्रता या पहाड़। तो इसका सही जवाब हो जाएगा पहाड़। पहाड़ जो है मौसम के घटक नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में पाए जाने वाले जंतु ध्रुवीय भालू, पेंगुइन, रेनडियर या कस्तूरी मृग। तो इसका सही जवाब हो जाएगा कस्तूरी मृग, क्योंकि ये सभी जो है ये ध्रुव कटिबंध में पाए जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। ध्रुवीय क्षेत्र में पाए जाने वाले जंतु हैं टुकन पक्षी, हाथी, लायन टेल लंगर या ध्रुवीय भालू। तो ध्रुवीय भालू जो है वो ध्रुवीय क्षेत्र में पाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या होने वाला है कि वैसे जंतु जिसके शरीर पर बालू यानी फर की दो मोटी परत होती है वे पाए जाते हैं। उष्णकटिबंध क्षेत्र में, रेगिस्तान में, ध्रुव क्षेत्र में या इनमें से कोई नहीं। तो ये लोग जो है ध्रुव क्षेत्र में पाए जाते हैं। फर जो होता है इनको ठंडी से बचाता है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है, हरे पौधे को अपना भोजन स्वयं बनाते हैं कहलाते हैं विषमपोषी, परपोषी, मृतपोषी या स्वपोषी। तो चूंकि अपने से बनाते हैं इसलिए वे स्वपोषी कहलाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या होने वाला है? अमरबेल उदाहरण है स्वपोषी का, परपोषी का, परजीवी का या मृतजीवी का। तो अमरबेल जो है वो परजीवी का उदाहरण है, क्योंकि ये जो है दूसरे पेड़ों पर चिपक रहता है और उसी से इसको भोजन मिलता है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, पौधों का रसोई घर है तना, जड़, पत्ती, फूल। तो चूंकि पौधे का भोजन जो है पत्ती बनाता है इसलिए पत्ती जो होगा इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, कीट भक्षी पौधा गुलाब, मटर, घटपर्णी या अमरबेल। तो इसका सही जवाब हो जाएगा घटपर्णी, क्योंकि इसका मुंह खुला होता है या जब भी उसमें कोई कीट प्रवेश करता है ये जो है बंद कर लेता है और उसे खा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि दिश, पवन दिशा सूचक का उपयोग किया जाता है। तो यहीं से दिशा सूचक है तो पवन जो है पवन की दिशा जानने के लिए जो है इस यंत्र का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि आंधी आने पर बाहर घूमना चाहिए, बिल्कुल नहीं। किसी पेड़ के नीचे बैठना चाहिए, बिल्कुल नहीं। छत पर चढ़ना चाहिए, बिल्कुल नहीं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा किसी घर के अंदर छुप जाना चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या है, पवन वेग मापी जाती है। तो यहीं से मालूम चल गया पवन वेग, तो पवन वेग जो है पवन के वेग को मापा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या होने वाला है। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा सरल रेखीय गति का उदाहरण है? झूले शीशे के बीच बच्चे की गति, बिल्कुल नहीं। विद्युत पंखे की गति, बिल्कुल नहीं। करें सीधे पुल पर रेलगाड़ी की गति, और लास्ट विद्युत घंटी के हथौड़े की गति। तो यहाँ जो है सरल रेखीय का मतलब हुआ तो सीधा रहना चाहिए, तो ये अगर रेलगाड़ी जो है सीधे पुल से गुजरती है तो ये सरल रेखीय गति का उदाहरण है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या होने वाला है कि निम्नलिखित में से कौन सा वर्तल गति का उदाहरण है? क्या सीधी सड़क पर चलती हुई मोटर की मोटर की गति बिल्कुल नहीं, सरल लोलक की गति बिल्कुल नहीं, सूरज के चारों ओर पृथ्वी की गति। तो ये सही जवाब इसका हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि चाल का मूल मात्रक है किलोमीटर मिनट प्रति मिनट नहीं, मीटर प्रति मिनट नहीं, मीटर सेकंड, मीटर प्रति सेकंड जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। विश्व जल दिवस मनाया जाता है 22 जनवरी को, 22 फरवरी को, 22 मार्च को या 22 अप्रैल को। तो इसका सही जवाब हो जाएगा 22 मार्च को जो है जल दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या होने वाला है? नेक्स्ट प्रश्न है कि पीलिया रोग का कारण है, जिसे हम लोग जॉन्डिस बोल देते हैं। दूषित जल का व्यवहार, गंदे कपड़े पहनना, गरिष्ठ भोजन करना, इनमें से कोई नहीं। तो सबसे ज़्यादा जो है ये सही आंसर है दूषित जल का व्यवहार। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि अपशिष्ट जल है, अपशिष्ट मतलब बेकार, तो पीने योग्य तो बिल्कुल नहीं, स्नान योग्य तो बिल्कुल नहीं, दूषित जल इसका जो है सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि यही जो है अपशिष्ट जल है, इसमें गंदगी रहती है। तो इस तरह से जो है हम लोगों ने जो है ये 25 जो प्रश्न है इम्पोर्टेंट से इनके सेट को ख़त्म कर डाला। आपको वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में जो है इसे ज़रूर शेयर करें, ताकि हमारी भी मेहनत जो है ज़ाया ना हो, क्योंकि बहुत ही मेहनत करके जो है हम आपके लिए इस तरह के वीडियो लाते हैं। हमारे बोलने के अंदाज से आप पता लगा सकते हैं कि हमारी तबीयत सही नहीं है, फिर भी हम आपके लिए मेहनत कर रहे हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आप वीडियो को शेयर ज़रूर करेंगे। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप पढ़ते रहे, सीखते रहे, देखते रहे। धन्यवाद।